हेलो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। एंड आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया वर्सेस पाकिस्तान की इस मैच को लेकर, जहां पर भारतीय टीम ने पाकिस्तान को सात विकेट से हरा दिया। भारतीय टीम ने पाकिस्तान को इस महामुकाबले में, जिसका इंतजार पब्लिक लोग काफी ज्यादा दिनों से कर रहे थे, जिसको पाकिस्तानी फैन भी कर रहे थे, भारतीय फैन भी इस मैच को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड थे, और यहां पर फिर से एक बार पाकिस्तानी फैंस को निराशा हाथ में लगी है। जिस तरीके से पाकिस्तान टीम इस मैच में हारी है, कह सकते हो एक, अ, सबसे बुरी हार वर्ल्ड कप के इतिहास में इंडिया ने पाकिस्तान को दी है। इससे बड़ी हार वर्ल्ड कप में पाकिस्तान को इंडिया ने इससे पहले नहीं दी थी। इससे पहले छह विकेट की सबसे बड़ी हार थी, अब सात विकेट की हार। आजम एक बेहतरीन प्लेयर है, लोगों ने उससे काफी ज्यादा एक्सपेक्ट किया था, लेकिन आप पूरी टीम से उम्मीद करते हो, ना कि सिर्फ एक बंदे से। जैसा अगर सिर्फ इंडिया विराट कोहली से उम्मीद करती, बाकी पूरी टीम बेकार होती, तो फिर आज मैच तो हाथ से गया था, क्योंकि विराट कोहली ने सिर्फ सोलह, सोलह रन करे थे। वहीं पर अगर पाकिस्तान से सिर्फ आप babar Azam से एक्सपेक्ट करते हो तो फिर गलत है, क्योंकि babar Azam ने वो किया जो विराट कोहली इस मैच में नहीं कर पाए। हर मैच में तो सेंचुरी या हाफ सेंचुरी नहीं लग सकती है। babar Azam ने मेहनत करी। पिछली बार जब, अ, दो सितंबर को हुआ था, वहां पर वो नहीं चले थे, तो उन्होंने, अ, क्या किया, उस पर मेहनत करी और यहाँ पर babar Azam ने पचास रनों की पारी खेली। हालांकि उसके बाद में मोहम्मद सिराज ने उनको आउट कर दिया, क्लीन बोल्ड किया, लेकिन फिर भी कह सकते हो एक अच्छी पारी खेली, सूझी पारी खेली वहां पे। लेकिन विराट कोहली जो कि पिछले मैच में पाकिस्तान के खिलाफ बेहतरीन फॉर्म में थे, वही विराट कोहली आज उस मैच में सिर्फ सोलह रन पे आउट हुए, जबकि कोई दबाव नहीं था उतना बड़ा कि हमें, अ, तीन सौ प्लस टारगेट चेज करना है, सिर्फ वन नाइंटी टू था। फिलहाल इस बात से आपको ये समझना चाहिए कि आप प्लेयर कितना भी बड़ा हो, लेकिन वो प्रकृति से ऊपर नहीं है। उसके माइंड में क्या चलता है, लेकिन उसका परफॉर्मेंस किस तरीके से होगा, वो क्या करने वाला है, वो अच्छा ही सोचेगा, लेकिन उससे क्या होता है, ये जो उस टाइम पे हुआ वही होगा। क्या आपको लगता है कि जिस तरीके से रोहित शर्मा ने बैटिंग की है, विराट कोहली उस तरीके से नहीं सोच रहे होंगे कि मैं भी तिरसठ पे छियासी सतासी मार के जाऊं, हंड्रेड लगा के जाऊं, मेरा और नाम होगा? हर कोई बंदा यही सोचता है कि मैं अपने देश के लिए बेहतर करूं। वहीं पर babar Azam जब फिफ्टी पे आउट हुए, वो भी सोच रहे होंगे कि मैं हंड्रेड मार के जाऊं, लेकिन लक ने साथ नहीं दिया। babar Azam ने फिर भी बेहतर करा। मैं अपनी तरफ से babar Azam को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, क्योंकि babar Azam एक बेहतरीन प्लेयर हैं और वो रहेंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, रिजवान ने भी अच्छी बैटिंग करी, लेकिन जब पूरी टीम यहां पर डाउन हो रही है, अब एक सौ पचपन पे दो विकेट है, उसके बाद में babar Azam का विकेट गिरने के बाद में टीम सिर्फ उनतीस रनों पे सात विकेट गंवा देती है। अब इसका जिम्मेदार तो babar Azam नहीं है। अब किसी टीम का मैं हिस्सा हूं और उस टीम का कैप्टन कोई दूसरा है और वहां पे मैं परफॉर्मेंस अच्छा ना करूं तो उसमें कैप्टन की कोई गलती नहीं होती। फिलहाल आज के इस मैच में जिस तरीके से babar Azam को क्रिटिसाइज किया जा रहा है, मुझे अच्छा नहीं लगा, तो इसलिए मैंने इस पर एक वीडियो बनाई। आपको क्या लगता है comment बॉक्स में जरूर से बताना। एंड आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।